नमस्कार आद आप सबसे काल रिंको यादव इस्टोरी में एक बार फिर आप सबका स्वागत है दोस्तों जैसा कि आप सबको पता है मैं बार बार ये बात बोलता हूँ कि भारतिय जनता पार्टी केवल लासो पराजनिती करती है ये कहावत है मुह में राम बगल में छूड़ी वही हाल भारतिय जनता पार्टी का है और आज मैं सिद्ध करूँगा इस बात को कि किस प्रकार से भारतिय जनता पार्टी के करनी और कथनी में बहुत बड़ा अंतर है आप सब को पता होगा हमारे प्रिय प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी का एक बहुती लोग प्रिय मुहीम है बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ लेकिन उन्ही बेटियों के साथ दरंदगी करने वालों के साथ भी भारतिय जनता पार्टी खड़ी नजर आती है जी हम बात कर रहे हैं बलतकारी और हत्यारा गुर्मीत राम रहीम की आप सबको पता होगा वो पिछले दिनों जेल से रिया हो गया है और इस बार उसको 42 दिन के पैरोल मिली है अब इसके पीछे का असली वज़य क्या है मैं आप सबको बता रहा हूँ चुनाव होने वाले हैं हर्याना सौरी गुजरात में और हिमानचल प्रदेश में और हर्याना के आदमपूर में बाई लक्सन है उसी को देखते हुए इसकी रिहाई के गई है आप सबको पता है कितना इसकी अनुवाई है और कितने लोग आज भी इसको मानते हैं और उसी का फायदा उठाने के लिए कहीं न कहीं भारतिये जनता पर्टी इस बलतकारी को इस खत्यारे को क्योंकि ये बलतकारी हत्यारा ही है जिसको कोर्ट ने सजा सुना नुआदjung सुखी हो ये गुरुवीत राम रह đãम को कोर्ट ने 20 साल की सजा सुनाई है और दो केस में और 15-15 लाक रुप्या का जुर्माना भी लगाया है उसके उपर भारतिय जन्ता पार्टी कितनी ज़्यादा महरवान है आप सबको इसी बात से अंदाजा लग जाएगा कि इसी साल साथ फरवरी 2022 को भी उसको 18 दिन की पैरोल मिली थी उसके बाद इसी महिने में दो दिन पहले उसको फिल से पैरोल मिल गई है इस बाद बायाले जिन की और ना सिप गुर्मित राम रहीम के मामले में भारतिय जन्ता पार्टी नरम है इसके साथ खड़ी नजारा रही है पर की बहुत से इसे उधारण है जैसे मैं बता दूँ कुलदीब सेंगर जो बीजेपी का विधायक है किस प्रकार से बच्ची के साथ बलतकार का उसके उपर आरोप लगता है उसके बाद उसके पूरे परिवार तहस नहस हो जाता है उस बच्ची का और कुलदीब सेंगर भी आज रिहा है और उसके साथ बीजेपी सुरू से लाश तक मतलब आज तक खड़ी नजर आती है वैसे ही आज सब को पता होगा भारती जंदाबाटी का पुर्वराज मंत्री स्वामी चिनमे अनन्द आप सब उनका वीडियो भी देखे होंगे कितना सारा वीडियो वारल हुआ था तेल मालिस कराते हुए बच्चियों के साथ उसके बाद जम्मू कस्मीर के कटुआ में एक आठ साल की बच्ची के साथ बलतकार होता है और उन दो जो बलतकारी हैं उन दरिंदोगों के साथ भार्तिय जन्ता पार्टी खड़ी नजराती है और उनके समर्थन में वहाँ पर रेली निकालती है और उधारन में बता दूं गुजरात का इसी 15 अगस्त 2022 को रिया होते हैं 11 वह आरोपी जो अब तक के सबसे बड़ा जगहन अपराद को अंजाम दे चुके थे बिल्किस बानो के आरोपी उनको ना सिर्फ रिया कर दिया भार के जन्ता पार्टी बलकि बीजेपी के एक नेता तो यहां तक भी बोल देते हैं कि वह ब्रामन हैं इस वज़े से वह कांड नहीं कर सक अब दोस्ते ऐसा इसके लिए उनको रिहा किया जाता है यानि वह सीधे सीधे कोड के उपर प्रसंचिन लगा रहा है कि कोड ने जो अपना निड़े दिया है वो गलत दिया है और ना सिक उनका रिहाई होता है बलकि फूल माला से उनका स्वागत भी होता है जैसे कि वह किस यूद लड़कर आये हूं तो दोस्तों ऐसी बहुत सीधारण है जिसमें आप सबको सामने से नजर आएगा कि भारते जन्ता पार्टे इन बलतकारियों के साथ इन अपराधियों के साथ खड़ी नजर आती है और कहीं न कहीं अपने ओटबैंक के चक्कर में इनका समर्थन क करती है जिसके वज़े से आए दिन अपराध होता है कि केवल इनका बर्गला करके एक ओटबैंक को हासिल करना है जिसकी वज़े से ये लोग उन बलतकारियों के साथ उन अपराधियों के साथ खड़े नजर आते हैं तो ये थी आज की सची घटना किस प्रकार से गुर्मीत सजा काड़ रहा है दो बलतकार और दो हत्या के मामले में और उसके उपर 15-15 लाख रुपया का जुर्माना भी लगा हुआ है उसके बावजूद भी उसको इसी साल दूसरी बार 42 दिन के पैरोल पर रिहा कर दिया जाता है जबकि हर्याना के आदमपूर में बाई एक्षन उसके बाद आगे गुजरात में चुनाव है उसके बाद हिमांचल प्रदेश में चुनाव है तो कहीं न कहीं इसके पीछे कुछ बीजेपी की साजी से यह लोगों को समझना होगा तो कमेट्स करके बताएं आप लोग कि क्या रहा है बीजेपी के बारे में गुर्मित राम जयानि वानने माते